Hey guys, मेरा नाम एक्षे और हम वापस आ गए है एक और टेक वीडियो के साथ इस बार हमारे पास है Samsung का Galaxy J7 Max स्मार्टफोन जो की इंडिया में अनाउंस हुआ है 17,900 इंडिया नुपीस में और इसके साथ ही company ने J7 Pro भी अनाउंस किया है तो फोड़ा मेहंगा 20,900 का मिलेगा मार्केट में इस वीडियो में इस smartphone की unboxing करेंगे इसके features के बारे में बात करेंगे और देखेंगे क्या यह एक अच्छा device है और क्या company ने क्या features दिये है इस device में तो यह आता है Samsung Pay Mini के साथ 13 प्लस 13 Megapixel के cameras है इसमें 4GB की RAM मिलती है 32GB की storage और जो Samsung Pay Mini है वो तोन डाउन वर्जिन है Samsung Pay का तो उसमें credit debit card नहीं चलेंगे पर PTM यूप यह आप चलेगी इसके साथ यह आता है तो सबसे पहली चीज जो आपको मिलती है वो है device और आप देख सकते हैं black color का device है देखने में काफी अच्छा है और अगर आप ध्यान से notice करेंगे तो आपको camera के around एक white सा ring मिलेगी और यह Samsung का वही glow feature है जो आपने पहले device पे भी देखा था इस phone में आपको unibody metal construction मिलती है पर इस phone में आपको दो सिम का ट्रेस मिलती है एक में सिंगल सिम लगेगा और एक में सिम और माइक्रोस्जी का और यह आपको मिलती है रीजिनल लॉग डाइट सार सेटिफिकेशन वारंटी एक्सेक्टरा सार वेडियूस की 0.710 है जो की हैड के लिए है आप देख सकते है फिर फोन में आता है आपका micro USB port और फाइनल आपको एक स्टैंडर्ड यह फोन मिलते है यह नॉर्मल तर इतने वाले हैड सेट सेट है इसकी क्वालिटी अभी हमने टेस्ट नहीं करी उसके लिए आपको फाइनल रिव्यू देखना पड़े का और वो शायद सिफ गैजटरी के च अच्छी फील है इस डिवाइस की स्मूद मेटल फिनिश है बाक में माट फिनिश टाइप लुक है इस डिवाइस का यूनिबाडी मेटल कंस्रुक्शन है वेड ज्यादा भारी नहीं है आगे की साइड आपको 13 MP का कैमरा फिर यह 5.7 इंच का आपको फुल एजडी दिस्प लिपोर्ट राइट साइड में आपको और बटन और मिलता है लेट साइड में मिलता है और आध रौर्पलर सिम कार जाएगा और एक में सरह सिम कार जाएगा ओर डिजाइन देखने में अच्छा है और सकते में कभी साइण के मामले में कोई में दिशपले पे आए तो दिस्पले एक डिस्प्ले है जो की बेटर हो सकता था अगा Super AMOLED डिस्प्लेय होता जो कि J7 Pro में है तो वो Super AMOLED डिस्प्लेय के व्यूइंग एंगल्स और आपका कलर रिप्रोडक्शन बेटर रहता है अगर आपको मिलता है यहापे लियू का P20 प्रोसेसर जो की आपका MT 6757 1.6 GHz आपको प्रोसेसर टी 880 मेली का GPU एंट मिलता है चाहिए भी राम 32GB की स्टोरिज मिलती है MicroSD कार्ड सपूर्ट करता है यह जिससे बढ़ा सकते है 256GB तक का MicroSD card यूज़ कर सकते हैं सेंसर की बात करें तो सारे मेजर सेंसर आपको यहां मिलते हैं चाहे वो जायरोस्कोप फो मैगनेटिक सेंसर और एंबिट लिस्ट डिस्प्लेइप देख सकते हैं एंड्रोइड 7.0 पर यह रन कर रहा है समसंग का कस्टम यूआ उपर से आपको मिलता है कुछ सॉफ्वेयर फीचर भी मिलते हैं सामसंग की तरफ से और अब देख सकते हैं यूआ अभी जो हमने फर्स इंप्रेशन में जितना यूज किया इसका तो तो स्मूद लगा और चार जो आपको अलाव करते हैं कुछ चीजे परफॉर्म करना जैसे कि लॉक एंड मास्क एप्लिकेशन और सिक्योर करना अपने वाइफाइ को एक्सेक्टर अगर हम बात करें इंटू टू बेंचमार्क स्कोर की इस डिवाइस पर तो लगभग 45,000 के आरांट यह स्कोर करता है और जो स्मार्ट वलो फीचर है वो काफी सही परफॉर्म करता है उसको पूरी तरह से कस्टमाइज कर सकते हैं आपके पास मल्टिपल अप्शन है जैसे कि प्रायटी अलर्ट नोटिफिकेशन एक्सेक्टर अब डिफ्रेंट आप्स की नोटिफिकेशन के लिए डिफरेंट कहले सब करता हों अलग अलग कर सकते हैं जैसे कि प्रायटी नोटिफिकेशन है कि अगर आप उसके घ्र लगेगा अगर आगे बढ़ते हैं बात करते हैं इसके कैमरे की तो यह फोन आता है आपका 13 Megapixel सब्सक्राइब के साथ फ्रंट कैमरा जो है उसमें f1.9 अपरचर है बाक कैमरे में f1.7 अपरचर है पर दोनों ही 13 Megapixel कैमरे हैं मोड्स में आपको काफी सारे मोड्स इस डेवाइस में मिल जाते हैं जैसे की पैनोरामा ब्यूटी एक्स एक्टरा उसके अलावा थोड़ कुछ अलग मोड्स भी हैं नाइट एक्सेक्टरा उन सब मोच की बाद हम बाद में करेंगे अभी सीधा चलते हैं इमेज क्वालेटी पेस तो फ्रंट कैमरा है वह काफी सही लग रहा है अभी पर हम काफी अच्छी लाइट कंडिशन में थे और बाक कैमरा में भी अगीन अच्छ का देख रहा है f1.7 अपर्चर एक काफी अच्छा पर्चर माना जाता है काफी कम डिवाइस में आपको मिलता है फ्लाक्षिप लेवल के कंपारिशन कभी ने बोला है वह हम टेस्ट करेंगे बाग में बात कर लें बाकी फीचर्स की तो इसमें आपो 3600 एमेज की बैटर मिल सकते हैं पर वो वो स्ली बार को स्कैनिंग और नमल को स्कैनिंग की पेमेंट्स होंगी डिरेक्ट टैप टू पे जैसे क्रेट कार्ड और डेबिट कार्ड की मशीन पर वह यह सपोर्ट महीं करता उसके लिए जैसेवन प्रो स्मार्टफोन है और देखा जाए तो 18,000 में डी अच्छे हैं इस डिवाइस पर बाटरी थोड़ी बड़ी है और इसके एक एक फुल रिवीव बहुत जल्दी करेंगी फॉर्स्ट लुक और एक अंबॉक्सिंग वीडियो था तो सब्सक्राइब करना मत भूलेगा इस चैनल को और जजट आई के में चानल को